एक हाउजिंग सोसाइटी का एनुवल डे मनाया जा रहा है। सोसाइटी के लोग हाउजी खेल रहे हैं। 15 साल की पिया और उसके दोस्त रिंकू भी खेल का मजा ले रहे हैं। अगला नंबर अनाउंस किया जाता है। रिंकू जल्दी से अपने कुपन पे नंबर मार्ग करती है और खुशी से चिलाती है। Fastest 5 हो गया। सब लोग तालिया बजाते हैं। अगला नंबर अनाउंस होता है। इस बार भी रिंकू के कुपन में वो नंबर मौजूद होता है। और रिंकू की टोप रो कंपलीट हो जाती है। रिंकू खुशी से चिलाती है। टोप रो, टोप रो। इस बार पिया को विश्वास नहीं होता। वो खुशी से उचलती रिंकू को देखती है और उसका मूँ खोला का खोला रह जाता है। उतने में कैडबरी चॉकलेज गोल्ड की एक कैंडी अन्रैप होकर सीधे पिया के मूँ में आके गिरती है। पिया मूँ बंद करती है। जैसे ही वो कैंडी को बाइट करती है, जमेन से एक बड़ा सा चॉकलेट फाउंटन निकलता है और पिया को हवा में उपर उच्छाल देता है। पहले गश का इफेक्ट हतम होते ही, एक और गश पिया को थोड़ा और उपर उच्छालता है। बैग्राउंड में हम ये वोईस ओवर सुनते हैं। लाइफ में हर एक चीज डबल मिलेगी इसकी कोई गैरंटी नहीं। लेकिन दो रुपाई के कैटबरी चॉकलेज गोल्ड में डबल चॉकलेटी गश गैरंटीड मिलेगा।